हे दोस्तों, welcome है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम मैच कवर करने जा रहे हैं West Indies women's versus England women's के बीच में सेवन्थ ओडीआई मैच खेला जाएगा आईसीसी वुमेंस वर्ल्ड कप का। तो कंप्लीट वीडियो आप लोग देखिएगा, क्योंकि मैं आपको टीम्स बनाना बताऊंगा, यानी आपको सिखाऊंगा कैसे टीम बनेगा इसमें और कैसे प्रॉपर न्यूज़ को फॉलो करते हुए, बैटिंग ऑर्डर को फॉलो करते हुए आप परफेक्ट कॉम्बिनेशन बना पाएंगे। जैसा कि हम टी टेन में बना बना रहे हैं, फिर हम लोग जो अभी सी डब्ल्यू सी लीग चल रहा है ओमान, नमीबिया, उसमें भी हम लोग अच्छा कर रहे हैं। तो आपसे कहूँगा इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो नो डाउट आपको सब्सक्राइब करना ही चाहिए, क्योंकि आपको ऐसा क्वालिटी कंटेंट कहीं नहीं मिलेगा। और ये वीडियो नहीं देखा ना कैप्टन वाइस कैप्टन सिलेक्शन वाला, एक बार ज़रूर देखिए। 26 मिनट का वीडियो है, एंड तक आपने वीडियो देख लिया तो ये मैं आपको कंफर्म कर दूंगा कि आप लोग सही से कैप्टन वाइस कैप्टनसी सिलेक्शन कर पाएंगे। क्योंकि जो इसमें मैंने पॉइंट्स बताए ना कि सबसे पहले लाइनअप्स का डिफ्रेंशिएट कैसे करना है, वो चीज़ ही आपने सीख लिया ना तो आपको कोई नहीं हरा सकता स्मॉल लीग्स के अंदर। एक बार ज़रूर देखिएगा वीडियो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा या फिर आप लोग आई बटन पे जाकर चेक कर सकते हैं। बात करते हैं इस मैच की, तो दोनों ही टीम्स के बारे में एक बार डिस्कस में कर लेता हूं। तो इंग्लैंड वुमेंस अपना लास्ट मैच हार गई थी, फिर भी बहुत ही अच्छा प्ले किया। बॉलिंग में थोड़ा सा वीकनेस ज़रूर दिखी थी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में, लेकिन ओवरऑल चेज हो जाता, लेकिन कुछ रनों के मार्जिन से रह गई थी। वहीं बात करते हैं वेस्ट इंडीज वुमेंस की टीम, काफ़ी अच्छा प्ले किया लास्ट मैच में, न्यूजीलैंड वुमेंस को हराया। डेंड्रो डॉटिन को यहाँ पर बॉलिंग पे लाई थी टीम और उन्होंने वो करके दिखाया जो अब तक कोई बॉलर ऐसा नहीं कर पाया था। क्यों हुआ था उसके पीछे भी काफ़ी बड़ी वजह है, वो टीम न्यूज़ का हम लोग देखेंगे वाले। साढ़े तीन बजे मैच है, आप लोग खेलिएगा जरूर। यूनिवर्सिटी ओवल DUNEDIN में मैच होगा, जहाँ पर शॉर्ट बाउंड्रीज रहती है। अब तक दो मैच यहाँ पर प्ले हो चुके हैं, एक बैटिंग फर्स्ट और एक बैटिंग बॉलिंग यानी चेस करने वाली टीम ने विन किया। बाउंड्रीज यहाँ पर शॉर्ट रहती है तो अच्छे स्कोर्स यहाँ पर बन जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैचेस हुए हैं और वहाँ पर स्कोर बने हैं। यहाँ पर देखो बारिश की संभावना भी काफ़ी रहती है, तो एक बार वेदर फोकास्ट जरूर देखिएगा। और आप लोग ये मैच प्ले कर रहे हैं तो एक बार कमेंट्री जरूर पढ़िएगा, कहीं पे भी पढ़िए आप या फिर लाइव स्ट्रीम देख रहे हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। बाकी मैं तो अपडेट दे ही दूंगा अगर जग, जगह हुआ रहा तो। आपके कमेंट्स की ज़रूरत है, क्योंकि जब तक आप लोग कमेंट्स नहीं करेंगे मुझे कैसे पता चलेगा कि आप लोग ये मैच खेलने वाले हैं। ताकि मुझे भी तो बूस्ट कीजिए आप लोग कि नहीं यार भाई आप टीम्स दो हम खेलेंगे, तो उस कंडीशन पे डिपेंड रहता है। अब आप भी लोग एक्टिव नहीं रहते ना तो वहाँ पर दिक्कत होता है। कमेंट कीजिएगा ज़रूर, टीम्स मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। यहाँ पर दो मैचेस अभी तक हो चुके हैं, आपने देखा। उससे पहले फोर ट्रॉफी के मैचेस हुए, जो दो मैचेस रहे उसमें यही रहा है कि स्पिनर्स को उतने विकेट नहीं मिले हैं। यहाँ पर स्पिन को फर्स्ट इनिंग में इसीलिए विकेट मिले हैं क्योंकि अपोजिशन ही वीक था बांग्लादेश वुमेन का। तो हम यहाँ से एक्सपेक्ट करेंगे कि पेसर्स को ज़्यादा से ज़्यादा विकेट मिले, जो कि अब तक मैं वीडियोज़ में आपको कहता हुआ आया हूँ। सबसे पहले यहाँ पर और ये भी देख लीजिए आप टोटल भी, तो भी यहाँ पर आपको ये दिखेगा पेसर्स का डोमिनेशन है। स्पिन जो है वो फर्स्ट इनिंग में थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं स्पिनर्स। हेड टू हेड में देखते हैं, हेड टू हेड में फेवरेबल है इंग्लैंड और इस मैच में भी फुल्ली फेवरेबल है। अगर इंग्लैंड फर्स्ट बैट करता तो अगेन वो 282 260 280 के आसपास जो है स्कोर वो कर देगा। और वेस्ट इंडीज वुमेंस पहले बैटिंग करती है तो आपको 200 या 220 के आसपास ऑल आउट होती हुई दिख जाएगी, क्योंकि इनके काफ़ी ड्रॉबैक्स यहाँ पर मुझे नज़र आ रहे हैं, वो मैं आपको आगे बताऊँगा। सबसे पहले news one by one news देखते हैं। हेलिना मैथ्यूज़ खेल तो रही हैं लेकिन हैमस्ट्रिंग इंजरी है, कहीं अगर इनकी इंजरी बड़ी हो गई तो शायद इनको बाहर भी बैठना पड़ सकता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा नुकसान दे सकता है वेस्ट इंडीज वुमेंस की टीम को। तो टीम चाहेगी कि थोड़ा सा कम ही ये बॉलिंग करें, तो उनके लिए इनके बॉलर्स फिट होने भी ज़रूरी हैं, क्योंकि इनके काफ़ी बॉलर्स जो है ना वो फिट नहीं है, प्लस इनके ओपनिंग प्लेयर्स भी फिट नहीं है। जैसे कि रशादा विलियम्स अच्छी प्लेयर है, फिट नहीं थी इसलिए नहीं खेली, अगर फिट होती हैं तो फिर अगेन आपको ये ओपन करते हुए दिखेगी, जैसे कि अभी रिसेंटली मैचेस में इन्होंने किया है। लास्ट मैच में नहीं खेली थी, फिट होगी तो ज़रूर खेलेगी। आप कमेंट्री पढ़ेंगे तो आपको क्लियरली पता चलेगा। शमिया कॉनल की बात करते हैं, लास्ट मैच में ओवर्स किए थे, सिक्स ही ओवर कंप्लीट अपने कर पाई थी, उसके बाद में इंजर्ड हो गई थी, तो पता नहीं ये पूरे ओवर्स करेगी या नहीं करेगी, कोई कंफर्म नहीं है, नहीं खेलती है तो इनके प्लेस पे कौन आएगा, चेरी एंड फ्रेजर, ये खेल सकती है यहाँ पर अगर फिट नहीं होती शमिया कॉनल के। इसीलिए तो डेंड्रा डोटिन की तरफ टीम गई थी, फिर ओवर्स थोड़े से बटे थे दूसरे बॉलर्स के, कौन से हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, कैसे सिलेक्शन रहेगा वो तो बताऊंगा, लेकिन न्यूज़ मैंने आपको कंफर्म कर दिया है। इंग्लैंड की तरफ से कोई न्यूज़ नहीं है, बहुत सारे फिट प्लेयर हैं। वेस्ट इंडीज वुमेंस की तरफ से आप देखते हैं लाइनअप्स में जो इनके मेन बैट्समैन, अगर आपको मैं बताऊं जो सेलेक्ट करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए, बाकी आप अपनी तरफ से भी रख सकते हैं। देखिए आप सबसे पहले डेंड्रो डॉटिन, हेलियो मैथ्यूज, इन दोनों में से किसी एक को लेके चलेंगे, क्योंकि फुल टाइम बॉलर नहीं है डेंड्रो डॉटिन। सबसे मैच लास्ट के सिक्स ओडीआई मैचेस देखेंगे, अगर लास्ट वाला छोड़ दें उससे पहले सिक्स मैचेस देखेंगे तो एक ओवर भी नहीं डाला है, तो ये मत सोचिएगा कि ये ओवर डालेंगे। और बॉलिंग अटैक थोड़ा सा यहाँ पर इंग्लैंड का वीक ज़रूर है, लेकिन इतना भी वीक नहीं कि वो वेस्ट इंडीज़ के ओपनिंग प्लेयर्स को ख़त्म ना कर पाए। तो डेंड्रो डोटिन मैं एक्सपेक्ट करूँगा कल के मैच में फ्लॉप होगी। और यहाँ से Hayley Matthews must have selection. Stafanie Taylor का थोड़ा सा दिक्कत रह रहा है, अगर ये तो जैसे कि फिट है और ये भी काफ़ी इंजरी से अभी गुजर रही थी। अगर क्या होता है कि कोई एक बॉलर जैसे कि कॉर्नल भी अगर बाहर जाती है तो उस कंडीशन में क्या होगा, इनके पास में पार्ट टाइमर काफ़ी हो जाएंगे, फिर जैसे हेनरी हो गए, फिर यहाँ से हेले मैथ्यूज़ हैं, ये भी फुल टाइम बॉलिंग कम कर दी हैं, तो फिर उस कंडीशन में क्या होगा, थोड़ी बहुत बॉलिंग स्टेफनी टेलर से भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर यहाँ से कॉर्नल बाहर होती है तो, ठीक है। ये एक्सपेक्टेड Playing11 है। टॉप फोर सिलेक्शन हमें करना है यहाँ से। सबसे पहले हेले मैथ्यूज़, फिर यहाँ से क्रेडिट का तो काफ़ी इशू रहेगा, इसलिए आला आलिया अलीना मेरी टीम के अंदर रहेंगे। जो 42 टू 50 ओवर के बीच में बॉलिंग करते हैं उनको मैं मस्ट है वो रखता हूँ अपनी टीम में, ये दोनों बॉलर्स मेरी अपनी टीम में रहेंगे। उसके बाद में स्पिन डिपार्टमेंट की तरफ जाना है तो अनीसा मोहम्मद जो कि टीम की वाइस कैप्टनसी है भी कर रही है और अभी रिसेंटली 300 विकेट्स अपने कंप्लीट कर चुकी है।
बाकी यहाँ से ये तीन प्लेयर तो फिक्स रहेंगे, अगर क्रेडिट मैनेज होगा तो स्टेफनी टेलर, अदरवाइज डेंडो डोटिन की तरफ हम लोगों को जाना पड़ेगा। ये टॉप फोर जो सिलेक्शन रहेंगे यही मेरे रहने वाले हैं स्मॉल लीग्स के अंदर। बाकी ग्रैंड लीग में आप लोग पिक कर सकते हैं किसी को भी। अगर जैसे कि मैंने बता दिया रशादा विलियम्स फिट होती है तो काइशा नाइट बाहर जानी चाहिए, वो उनके प्लेस पे ही आएंगी और फिर ओपन कर सकती हैं, और उस कंडीशन में हेले मैथ्यूज जो है वो फर्स्ट डाउन बैटिंग करने वाली है। बाकी बेंच पर से ये मैंने बता दिया है, एन फ्रेजर तभी आएंगे जब कॉनल नहीं खेलेगी, ठीक है। इंग्लैंड की तरफ से बात करते हैं, टैमी ब्यूमोंट और लॉरेन विनफील्ड हिल एक बार फिर से यहाँ से ओपनिंग करेगी। इनके पास में लैम्ब वगैरह सब कुछ सब हैं, यानी इमा लैम्ब वगैरह भी हैं जो कि अच्छा बैटिंग कर लेती हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल टीम इन्हीं के एक्सपीरियंस की तरफ जा रही है, तो Beaumont and Lauren Winfield Hill open करेंगे। Heather Knight, Sciver, Amy Jones, Danielle Wyatt, Sophie Dudley Brown, Katherine Brunt, Alliston, Anya Shrubsole और कैट क्रॉस। सबसे पहले इनके पास में बॉलिंग का बात करते हैं, कितने बॉलर्स हैं, पार्ट टाइमर्स कितने हैं। जैसे कि मेरी कैप्टन वाइस कैप्टनसी वीडियो में जो सिलेक्शन वाली वीडियो ना, उसमें मैं सबसे मेन चीज़ यही आपको फोकस करवाता हूँ, आप सिलेक्शन करना सीखिए, ऑलराउंडर्स को अलग करना सीखिए, प्लस पार्ट टाइमर्स को अलग करना सीखिए। जिसमें कादिर ब्रंट है, सोफी एलिस्टन है, एनिया श्रुबसोल है और कैट क्रॉस है। ये इनके फुल टाइम बॉलर है जो कि हमेशा बॉलिंग करेगी, एट टू टेन ओवर्स ही अपनी टीम के हमेशा करती हैं और जनरली ये दस ओवर कर देती हैं, लेकिन कभी कभार पिटाई होती है तो उस कंडीशन में ओवर्स थोड़े से कम हो जाते हैं। जैसे स्पिनर्स को उतनी हेल्प नहीं मिल रही है और पिटाई हो रही है, जैसे एलिस्टन की पिटाई होती है, सेवेंटी सेवन रन इनको पड़ गए थे, फिर भी इन्होंने ओवर किए थे, तो क्योंकि टीम की एक्सपीरियंस प्लेयर है इसीलिए। लेकिन हो सकता है यहाँ पर ओवर्स कम भी हो, टीम थोड़ा सा डेनियल वैट जो कि पार्ट टाइम बॉलर हैं, फिर स्काइवर की तरफ टीम जाए, हीदर नाइट भी बॉलिंग कर लेती है, तो ऑप्शंस काफ़ी है, सोफी डंकली ब्राउन है, तो अभी जितने प्लेयर्स मैंने बात किए ना ये सभी बॉलिंग करते हैं, तो कोई भी किसी के ओवर मिल सकता है किसी को भी अगर किसी बड़े प्लेयर की धुनाई होती है तो। वैसे आपको जो प्लेयर सेवन प्लेयर सेलेक्ट करने रहेंगे उसमें बीमोंट रहेंगे, उसके बाद में क्रेडिट मैनेज करने के लिए हिल, उसके बाद में स्काइवर हमारी टीम में रहेंगे, फिर यहाँ से ब्रंट, एलिस्टन, एनिया श्रुबसोल और कैट क्रॉस, ये हमारी टीम के सिलेक्शन बनने वाले हैं। ये टोटल सेवन प्लेयर्स हमारी स्मॉल लीग की टीम में रहेंगे अगर कोई चेंजेस नहीं होता लाइनअप्स और बैटिंग ऑर्डर में तो। बाकी यहाँ से कोई खेलने तो नहीं चाहिए। ताज फेरेंट अगर टीम लाना चाहे तो ला सकती है, अदरवाइज़ कोई मुझे नहीं लगता कोई प्लेयर्स यहाँ पर खेलना चाहिए। अब मैं स्टेट्स की अगर आपको बात करूँ तो जल्दी से देख लेते हैं लास्ट मैच में क्या होता है। बारह रन बनाए थे डेंड्रो डोटी ने, टू विकेट्स। ये हमेशा वीक अपोजिशन के अगेंस्ट में अच्छा करती हैं, बड़े प्लेटफॉर्म जैसे बड़ी टीम्स के अगेंस्ट में खेलती है तो थोड़ा सा कम स्कोर करती है, थर्टी फोर्टी के आसपास स्कोर करती है, या फिर बहुत जल्दी विकेट्स इनके गिर जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ग्रैंड लीग में रिस्क ले लीजिएगा ड्रॉप करने का। Hayley Matthews must have selection, Kycia Knight grand league में रखिएगा, उतनी अच्छी प्लेयर नहीं है, एक्सपीरियंस है लेकिन प्लेयर उतनी बड़ी नहीं है। स्टेफनी टेलर आपको रखना ही है, चाहे वो बैटिंग करें चाहे वो एज अ बॉलर खेलें, रखना ही रखना है मस्ट have selection, क्योंकि कभी भी बैटिंग से अच्छा कंट्रीब्यूट कर देती है। और अभी रिसेंटली फॉर्म इनका काफ़ी बेकार है, लेकिन ओवरऑल काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है टीम की तरफ से, तो मस्ट have pick में रहेगी। और बॉलिंग कर दिया पाँच छः ओवर तो विकेट्स कंफर्म लेके जाएगी।
कैम्बेल रख सकते हैं ग्रैंड लीग में और विकेट कीपर सेक्शन में रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। सी नेशन मिडिल ऑर्डर की बैट्समैन है और अच्छा स्ट्रोक खेल लेती है और पार्ट टाइम गेंदबाजी भी कर लेती है, लेकिन जब भी मौका मिलता है ना ट्वेंटी थर्टी ईजिली ये कर लेती है, तो यहाँ पर मौका मिलेगा इनको तो रख सकते हैं। जो लोग ग्रैंड लीग में खेलेंगे इनकी तरफ जरूर जाइएगा। मैं हेनरी की तरफ जाऊँगा क्योंकि ये फोर्टी टू फिफ्टी ओवर्स के बीच में बॉलिंग कर रही है। अगर इंग्लैंड पहले बैटिंग करती है तो ज़रूर इनको एक से दो विकेट यहाँ से कन्फर्म मिलेंगे। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ फिफ्टी के आसपास पॉइंट्स तो इनसे मिल ही जाएंगे अगर दो विकेट्स ये लेती हैं तो, अदरवाइज ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स तो कन्फर्म है। आलिया अलीना मैं बहुत भरोसा जताता हूँ उन पर, जैसे कि इंडिया की स्नेह राणा है, फिर यहाँ से पाकिस्तान की जो फ़ातिमा सना है, फिर वेस्ट इंडीज़ की आलिया अलीना, इस पर मैं काफ़ी ज़्यादा भरोसा करता हूँ। ये विकेट टेकर गेंदबाज मैं रखूँगा अपनी टीम के अंदर। कॉनल की बात करते हैं, रख सकते हैं लेकिन इंजर्ड हैं, अब फिट अनफिट है, खेलेगी तो देख लीजिएगा, आप लोग रख सकते हैं। मैं रिस्क लूँगा अलीना के ऊपर। अनीसा मोहम्मद एक्सपीरियंस के साथ में आप लोग जाना चाहते हैं तो इनको अपनी टीम में सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी शकीरा सेलमन है। बेंच पर कोई इतनी बढ़िया बॉलर तो नहीं है, शेरी एंड फेजर को जरूर ट्राई कर सकते हैं अगर खेलती हैं तो, बाकी कोई इतने बेटर ऑप्शन नहीं है। रशादा विलियम्स अगर खेलती है तो ओपनिंग पेयर में आप लोग थोड़ा सा रिस्क लेंगे तो क्रेडिट बचाकर इनको पिक कर लीजिएगा डॉटिन के प्लेस में। एक पंटर पिक हो सकती है जो कि आपको ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छी रैंक्स दिला सकती है, बाकी कोई इतनी बेटर ऑप्शन नहीं है। इंग्लैंड की तरफ से लॉरेन विनफील्ड हिंड बहुत ही अच्छी बैट्समैन है, थ्री फिफ्टी से वन हंड्रेड कर चुकी है, रखिएगा जरूर, क्रेडिट मैनेज करें। बीमोंट और हीदर नाइट में से कोई एक प्रीफर करना होगा तो मैं थोड़ा सा हो सकता है हीदर नाइट को प्रीफर करूं क्योंकि बीमोंट उतनी कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है, हर सेकंड इनिंग में फ्लॉप होती है। लास्ट मैच में सेवेंटी फोर किया, इस मैच में एक्सपेक्ट करूंगा ये थर्टी से बिलो पर ही आउट हो जाए, ठीक है। हीदर नाइट मेरी टीम के सिलेक्शन रहेंगे, स्काइवर मेरी मस्ट टीम के मस्ट सिलेक्शन रहेंगे। उसके बाद में Jones, Danielle Wyatt, Sophie Dunkley Brown, ये सभी ग्रैंड लीग के सिलेक्शन। कादिन ब्रंट बॉलिंग करेंगी, प्लस बैटिंग आने पर बैटिंग अच्छा कर लेती है, इसलिए मेरी टीम की सिलेक्शन रहेगी। श्रिप्सोल एस्टन में से कोई एक प्रीफर करूंगा जिसमें मैं थोड़ा पेस अटैक को प्रीफर करूंगा, अनिया श्रिप्सोल को, और कैट क्रॉस मेरी टीम में रहेंगे। बाकी ताज फ्रेंड खेलती तो उस कंडीशन में मैं इनको कंसिडर करूंगा, अदरवाइज कोई भी प्लेयर मैं अपनी टीम में नहीं रखने वाला हूं। तो ये कंप्लीट मैंने स्टेट्स के साथ में आपको चीज़ें एक्सप्लेन कर दी है। अब टीम फॉर्मेशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। एक बार आपसे रिक्वेस्ट है यार, Telegram से जरूर जुड़ जाएगा, बेनिफिट उठाना सीखिए। कोई फ्री में इन्फॉर्मेशन दे रहा है और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन दे रहा है तो बेनिफिट उठाना सीखिए। पेड वाले तीन चार हज़ार रुपये आपसे लेकर क्या कहेंगे लास्ट में, अगर हार गए तो चलो ठीक है, और विन कर गए तो वाह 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 कर करके क्या पता क्या कुछ कर देंगे। लेकिन जो फ्री में आपको इतनी इन्फॉर्मेशन दे रहा है तो इसीलिए आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिया करें और लाइक भी ज़रूर करें और Telegram से ज़रूर जुड़िए, ठीक है। स्मॉल लीग में टीम यही बनेगा, Hayley Matthews and vice captain थे, स्काइवर को मैं रखूँगा। काइसिया नाइट को मैं पिक कर रहा हूँ, क्रेडिट के इश्यूज हैं। Deandra Dottin, Heather Knight, Lauren Winfield Hill, जैसे कि मैंने बताया मैं उतना भरोसा नहीं करता ब्यूमोंट पे, हीदर नाइट को मैं पिक करूँगा। Shrubsole, Shakira Salmon, Alia Anena, Kate Cross, credit का इश्यूज रहेगा। अगर कोई अल्टरनेट प्लेटफॉर्म पे आप लोग खेल रहे हैं तो आप लोग क्या करेगा, सीधे ही बड़े प्लेयर्स को यहाँ से जो क्रेडिट इश्यूज वाले प्लेयर हैं उनको ड्रॉप करके बड़े प्लेयर्स को ले सकते हैं। जैसे कि सेलमन के प्लेस पे अगर आपको पास में अनीसा मोहम्मद आ रहा है, क्रेडिट बच रहे हैं तो उनको पिक कीजिएगा।
काइसा नाइट की जगह अगर आप लोग पिक कर पिक कर पा रहे हैं, जो एक और बैट्समैन है जो इंग्लैंड की है एमी जॉनसन शायद, उनको पिक कर पा रहे हैं तो उनको ले लीजिएगा, क्योंकि वो कैचेस स्टम्पिंग के पॉइंट्स आपको दिला देगी। फिलहाल के लिए स्मॉल लीग का टीम ये मेरा रहेगा। अब जो लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हैं उनके लिए क्या है, ग्रैंड लीग वाले जो प्लेयर हैं वो कैसे टीम बनाएंगे, वो लोग कैसे करेंगे, वो एमी जोन्स को लेंगे, क्योंकि सभी ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कैसे नाइट ऊपर आ रही है यानी फर्स्ट डाउन बैटिंग कर रही है, तो ये एक अच्छी ऑप्शन होगी। सीमैन कैम्बल थोड़ा सा डाउन आती है लेकिन कैचेस स्टम्पिंग के पॉइंट देगी। लेकिन उससे भी ज़्यादा क्या है, अगर इंग्लैंड ने पहले बैटिंग कर दी तो एमी जोन्स का बैटिंग कंफर्म आ जाएगा, और उस कंडीशन में टेन टू ट्वेंटी रन अगर ये खेल गई तो आपके लिए यूँ समझ लीजिए थर्टी पॉइंट्स तो यहाँ से मिल जाएंगे, प्लस कैचेस प्लस स्टम्पिंग्स, यानी आपके यूँ समझ लीजिए फोर्टी टू फोर्टी फाइव पॉइंट्स कहीं नहीं जाएंगे, और प्लस फोर पॉइंट्स इनके Playing11 में खेलेंगे, यानी फिफ्टी पॉइंट्स मैं एक्सपेक्ट करूँगा अगर ये इनको आप लोग ले रहे हैं, इंग्लैंड पहला बैट कर रही तो ठीक है। यहाँ से फिर बात करते हैं डेंड्रा डोटिन पे जो लोग रिस्क ले सकते हैं, और रशादा विलियम्स अगर खेलती है तो यहाँ से रशादा विलियम्स अपनी टीम में रख सकते हैं। बाकी जो इनकी कंसिस्टेंट परफॉर्मर है मिडिल ऑर्डर की शैड नेशन को आप लोग ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप लोग क्या करेंगे टैमी ब्यूमोंट को पिक कर सकते हैं। ये तीन सिलेक्शन आप लोग कर लीजिए, टेलर और हेले मैथ्यूज आपकी टीम में होंगे ही। उसके बाद में स्काइवर मेरी टीम में है, सी हेनरी को आप लोग अपनी टीम में रख सकते हैं। कैसे, सलमन उतनी अटैकिंग बॉलर तो नहीं है, अब क्रेडिट का बहुत इशू है यार, किसी अल्टरनेट प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हैं, क्रेडिट पॉइंट फाइव बच रहा है तो हेनरी आपकी टीम में ज़रूर रख लीजिएगा, अच्छी बॉलर है और विकेट्स लेकर जाती हैं, ठीक है। बाकी यहाँ से कोई इतनी बेटर ऑप्शन नहीं रहेगी, फिर हमें लिमिटेड ऑप्शंस के साथ में ही जाना पड़ेगा। तो ये हमारा टीम का कॉम्बिनेशन बनेगा जिसमें हम कैप्टनसी अब किसको देंगे, मैथ्यू सबसे बेस्ट है, लेकिन अब यहाँ से थोड़ा फेवर कर रहे हैं हम लोग। अब इंग्लैंड की तरफ से क्या है, कोई भी अनएक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस दे सकता है, कोई भी कितने भी ओवर्स बढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ से वेस्ट इंडीज़ की तरफ से मैथ्यूज, स्टेफनी टेलर और यही प्लेयर्स हैं, स्कोर करेंगे तो भी यही और विकेट्स लेंगे तो भी यही। तो आप कैप्टनसी कैप्टनसी डिफॉल्ट रखिए, वाइस कैप्टनसी आप लोग क्या कीजिए, ऑलराउंडर स्काइवर के साथ में जाइए, या फिर आप लोग चाहिए एन एस रिप्सोल एक्सपीरियंस के साथ में जा रहे हैं तो, या फिर एक टॉप ऑर्डर का जो बैट्समैन है हीदर नाइट अगर पहले बैटिंग कर रही है तो इनके साथ में वाइस कैप्टनसी जाइए, ठीक है। इस तरीके से करना है। फिलहाल सेफ साइड अगेन यही रहेंगी, इन्हीं के साथ में आपको जाना चाहिए। तो ये मेरा ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन है, इसमें मैंने आपको बता दिया सिलेक्शन में एमी जॉन्स कैसे पिक करना है वो बताना। अब यहाँ पर ऐसे होगा कि इंग्लैंड चेज कर रही होगी तब कंडीशंस अलग रहेगी, हम क्या करेंगे टॉप टू को लेकर चलेंगे, जिसमें या तो मैं हीदर नाइट ब्यूमोंट को लेकर चलूँगा या फिर यहाँ से हीदर नाइट और लॉरेन विनफील्ड हिल को लेकर चलूँगा। ये दो सिलेक्शन प्लस थर्ड ऑप्शन में स्कार्वर को लूँ और फिर उस कंडीशन में क्या करूँ, तीन बॉलर मैं वेस्ट इंडीज वुमेंस की तरफ से ले लूँ, ऐसा मैं करूँगा और ग्रैंड लीग का फॉर्मेशन बनाऊंगा। वो मैं Telegram पर प्रोवाइड कर दूंगा पहले ही, हो सकता है मैं सो जाऊँ लेकिन आपके पास में कंफर्म जो कॉम्बिनेशन है वो तो आ ही जाएंगे। उम्मीद है आप वीडियोस को फॉलो करते हुए और मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन से वीडियो देखते हुए एक अच्छी टीम बना पाएंगे इस मैच के अंदर भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you.